धनतेरस से दिवाली के त्योहार का शुभारंभ होता है। हर साल कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को धनतेरस मनाते हैं। इसे धन त्रयोदशी भी कहते हैं। त्रयोदशी को प्रदोष व्रत भी रखा जाता है। धनतेरस के दिन लोग सोना, चांदी, आभूषण, मकान, वाहन आदि की खरीदारी करते हैं। धनतेरस पर माता लक्ष्मी और धन के अधिपति कुबेर की पूजा की जाती है, ताकि वर्ष भर धन का संकट न हो और आर्थिक स्थिति मजबूत हो। इस साल धनतेरस कब है? धनतेरस पर Laxmi puja का मुहूर्त क्या है? धनतेरस पर सोना खरीदने का सही समय क्या है? धनतेरस 2023 की सही तारीख क्या है? इस साल कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी तिथि का प्रारंभ 10 नवंबर शुक्रवार को दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट पर हो रहा है। यह तिथि 11 नवंबर शनिवार को दोपहर एक बजकर सत्तावन मिनट तक मान्य है। ऐसे में प्रदोष काल 10 नवंबर शुक्रवार को प्राप्त हो रहा है, इसलिए इस वर्ष धनतेरस 10 नवंबर दिन शुक्रवार को है। धनतेरस 2023 Laxmi puja का मुहूर्त। 10 नवंबर को धनतेरस पर गणेश, कुबेर और Laxmi puja का मुहूर्त शाम पाँच बजकर सैंतालीस मिनट से प्रारंभ होगा और यह मुहूर्त शाम सात बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। इस बार धनतेरस पूजा के लिए आपको एक घंटा छप्पन मिनट का शुभ समय प्राप्त होगा। इस दिन ही यम दीप भी जलाया जाएगा। अब ध्यान से सुनो, धनतेरस को प्रदोष काल शाम पाँच बजकर तीस मिनट से शुरू हो रहा है, जो रात आठ बजकर आठ मिनट तक रहेगा। वहीं वृषभ काल शाम पाँच बज के सैंतालीस मिनट से शाम सात बज के तैंतालीस मिनट तक रहेगा। धनतेरस पर सोना, चांदी ही नहीं, अपनी समर्थ के अनुसार कोई बर्तन पीतल या तांबे से बना हुआ भी खरीद सकते हैं। खरीदारी का सही समय। धनतेरस वाले दिन सोना या कुछ भी पूजन सामग्री खरीदने के लिए आपको 18 घंटे 5 मिनट तक का शुभ समय प्राप्त होगा। धनतेरस को सोना खरीदने का समय दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट से अगले दिन 11 नवंबर शनिवार को सुबह छह बजकर चालीस मिनट तक है। धनतेरस का महत्व। 10 नवंबर को दिन शुक्रवार पड़ने के कारण चांदी खरीदना शुभ माना जाता है। धनतेरस के दिन सोना, पीतल के बर्तन आदि की खरीदारी करने से माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। धनतेरस को देवताओं के वैद्य धन्वंतरी की उत्पत्ति हुई थी, इसलिए उस दिन धन्वंतरी जयंती भी मनाई जाती है। उनके आशीर्वाद से आरोग्य का वरदान मिलता है। धनतेरस पर तेरह दिए जलाए जाते हैं। धनतेरस की पूजा में देवी लक्ष्मी, गणेश, धन्वंतरी एवं भगवान कुबेर की पूजा की जाती है। पूजन से पहले सामग्री के बारे में जान लेते हैं। पूजा, फूल, माला एवं आटे का हलवा, गुड़ के साथ धनिया के बीज, बूंदी के लड्डू अर्पित किए जाते हैं। नंबर एक, मिट्टी या धातु की मूर्ति। मिट्टी की मूर्ति पंचतत्वों का प्रतीक होती है, इसलिए मिट्टी के प्रतिमा का पूजन करने से घर में धन, धान्य और सुख समृद्धि आती है। मिट्टी के प्रतिमा के अलावा आप अष्ट धातु और सोने, चांदी की भी प्रतिमा घर ला सकते हैं। नंबर दो, झाड़ू अवश्य खरीदें। धनतेरस के दिन झाड़ू खरीदना चाहिए, ये साफ सफाई का प्रतीक होता है और जहां साफ सफाई यानी स्वच्छता होती है वहां मां लक्ष्मी का स्थान होता है।
इसलिए धनतेरस को झाड़ू खरीदना शुभ माना जाता है। नंबर तीन, पीतल धातु के बर्तन। धनतेरस में पीतल के बर्तन खरीदने चाहिए, यह अत्यंत शुभ होता है। पीतल धातु भगवान धन्वंतरी की प्रिय धातु है। पीतल का इस्तेमाल कई तरह से लाभप्रद होता है। नंबर चार, साबुत खड़ी धनिया। साल भर माता लक्ष्मी और धन कुबेर की कृपा पाने के लिए धनतेरस को धनिया अवश्य खरीदें और दोनों को चढ़ाएं। इससे आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं आएगी और माता लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहेगी। नंबर पाँच, कौड़ी। प्राचीन काल से कौड़ी को रुपये यानी धन के तौर पर देखते आ रहे हैं। ये धन का प्रतीक है, इसलिए धनतेरस को कौड़ी जरूर मां लक्ष्मी को चढ़ाएं, इससे धन लाभ की प्राप्ति होगी। सामान्यतः अपनी जरूरत के हिसाब से सोने चांदी के सिक्के, आभूषण और बर्तन तो सभी खरीदते हैं। इनके साथ ही धनतेरस पर खील, बतासे और पानी के बर्तन जैसे गणेश की मूर्ति जो अलग अलग हो अवश्य खरीदनी चाहिए। धनतेरस पर मिट्टी के दिए और बड़ी दीपावली के लिए एक बड़ा दिया भी अवश्य खरीदना चाहिए। धनतेरस की पूजा प्रदोष काल में करना शुभ होता है। इस पूजा में हम अगर कोई यंत्र बनाना चाहे या फिर सिद्ध करना चाहे तो ऐसा करना बहुत शुभ होगा। इस प्रकार इन वस्तुओं के घर लाने से घर में मां लक्ष्मी का आगमन होता है और घर में सुख शांति स्थापित होती है। साथ ही कुबेर भगवान की कृपा बनी रहती है। अब जानिए धनतेरस के दिन कहा कहा दीपदान अवश्य करना चाहिए, जिससे घर में मां लक्ष्मी का वास हो और दरिद्रता घर से बाहर चली जाए। चलिए जानते हैं। धनतेरस के दिन तेरह दीप जलाने चाहिए। धनतेरस पर शुभता और सौभाग्य को पाने के लिए दीपदान करने की परंपरा कई सदियों से चली आ रही है। धनतेरस के दिन यम देवता की साधना का भी बहुत महत्व है। धनतेरस पर यम की पूजा और उनके लिए जलाए जाने वाले दिए को भी बहुत महत्वपूर्ण मानते हैं। यम का दीपक धनतेरस से जलाएंगे, जो पाँच दिन तक जलाया जाएगा। मान्यता है कि धनतेरस पर दीपदान करने पर व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं शीघ्र ही पूरी हो जाती है और पूरे साल उसका घर धन धान्य से भरा रहता है। धनतेरस के दिन शाम के समय तेरह दिया जलाना चाहिए, जिसमें से सबसे पहले दक्षिण दिशा में यम देवता के लिए और दूसरा धन की देवी मां लक्ष्मी के लिए जलाना चाहिए। दो दिए अपने घर के मुख्य द्वार पर, एक दिया तुलसी महारानी के लिए, एक दिया घर की छत पर और बाकी दिए घर के अलग अलग कोने में रख देने चाहिए। कथा के मुताबिक जब यमदूतों ने यमराज से पूछा कि क्या मनुष्य के लिए अकाल मृत्यु से बचने का कोई उपाय है, तब यमराज ने बताया कि यदि कोई व्यक्ति धनतेरस के दिन विधि विधान से दीपदान करता है तो उसे अकाल मृत्यु का जीवन में कोई भय नहीं रहता है। उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को हमारी ओर से दिवाली की शुभकामनाएं। मां लक्ष्मी की कृपया आप सभी पे बनी रहे।